दोस्तो यूटूब ने फिर से एक बहुत ही बढ़िया निव अबडेट को लॉंच कर दिया है और इस अबडेट से हर एक यूटूब क्रियेटर्स को, हर एक यूटूबर्स को बहुत जादा फायदा मिलेगा चाहे आपका चैनल छोटा ही क्यों नहों, या आपका चैनल बहुत ही बढ़ा क्यों नहों इस अबडेट के आने से हर एक यूटूबर्स को बहुत जादा फायदा मिलेगा तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चले बात करते हैं यूटूब के निव अपडेट के बारे में दोस्तों आप लोगों ने यूटूब पे हमेशा कुछ न कुछ ऐसी बाते जानकारी आप लोग को सुनने और देखने को मिला होगा कि आज इस भाई का चैनल हैक हो गया या आज इस बहन का चैनल हैक हो गया यानि यूटूब चैनल हैकिंग की प्रोलम आप लोगों को जादा देखने को और सुनने को मिलती होगी आप लोगों न हमेशा अकसर करके एक चीजे सुना होगा कि एक लग सब्सक्राइबर्स वाला चैनल हैक हो गया एक मिलियन सब्सक्राइबर्स वाला चैनल हैक हो गया पांच मिलियन सब्सक्राइबर्स वाला चैनल हाइज जैक हो गया यानि चैनल हैकिंग के लेकर के आजकल बहुत जादा प्रोलम देखनों को मिल लिए और जिस यूटूबर्स का चैनल हैक हो जाता है ना सच को तो दोस्तों वह यूटूबर्स बहुत जादा परसान हो जाता है वह यूटूब को ट्विट करने लगता है चैट करने लगता है म मेरे चैनल को पुर्णा जल्दी से जल्दी वापस करो और यूटूबर से भी help मागने लगता भाई मेरे चैनल को वापस लाने में help करो मेरा चैनल hack हो गया है तो यूटूब ने इसी चीज को देखा है और इसी को देखते हुए यह update को launch किया है ताकि आप लोग का चैनल safe और secure है आपके चैनल को कोई भी hack न कर पाए और इसी को देखते हुए यूटूब ने एक नया platform को launch किया है यानि एक नय website को launch किया है और उस website का नाम है creator safety center site यानि friends creator center site के मदद से आप अपने चैनल को पहले की अपेच्छा और भी ज्यादा safe और secure कर सकते हैं चलिए दोस्तो इसके बारे में थोड़ी detail में बताने के लिए आपको मैं ले के चलता हूँ अपने mobile के screen पर तो दोस्तो आपको मेरे mobile के यहाँ आप यह screen देखनों को मिल जा रहे होगी सबसे पहले आपको अपना chrome browser को open कर लेना है जैसे friends आप अपना chrome browser को open करेंगे यहाँ पर आपको search करना है google में एक website और उस website को जिसने youtube ने launch किया है उसी को आपको search करना है website क्या है दोस्तो ध्यान से देखना website का नाम है पूरा मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर www.youtube.com ध्यान से देखना दोस्तो youtube.com slash creators ठीक है slash creators फिर slash safety ठीक है safety और एक चीज़ दोस्तो ध्यान से देखना यह जो मैं ची लिखना है इसका link भी मैं अपने वीडियो के description में दे दूँँगा आप उसको वहाँ से जाके check out भी कर सकते हैं आपको open करना है www.youtube.com slash creators slash safety और इसको आपको search कर लेना है जैसे दोस्तों आप इसको search करेंगे यहाँ पे creator safety center आपका open हो जाएगा website यहाँ पे देखने को मिल जागी और यहाँ पे आप आके बहुत सारी चीज़े यहाँ पे देख सकते हैं जान सकते हैं इसको पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे देखिए YouTube ने बहुत सारी चीज़े यहाँ पे update कर दिया कि आपको अपने channel को कैसे safe और secure रखना है तो यहाँ पर बहुत सारा topics आपको दिया है getting safety, starting safety, growing your channel safely, managing unwanted behavior from others, finding the support you need इस तरीके का update आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर कुछ video भी आपको देखने को मिल जाएगे ठीक है तो आप दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा detail में मैं आपको explain कर देता हूँ कि YouTube ने यहाँ पर क्या-क्या safety को लेकर के आपके बारे में update किया है कि आप अपने channel को कैसे और भी जादा safe और secure रख सकते हैं ताकि आपके channel को कोई भी hack न करें तो यहाँ पर दोस्तों YouTube ने सबसे पहले यहाँ पर एक ची अपडेट किया है यहाँ पर set up two-step verification यानि friends आपको अगर अपने YouTube channel को hack से बचाना है तो आपको अपने YouTube channel पर two-step verification को on करके रखना पड़ेगा वैसे दोस्तों यह update बहुत दिन पहले आया था आपने YouTube channel पर two-step verification को on करके रखा होगा अगर नहीं किया होगा तो प्लीज इसको on कर लिजेगा क्योंकि इसके बगर तो आप अपने YouTube channel को monetize के लिए apply ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि जहां पर आप अपने YouTube channel को monetization के लिए apply करते हैं वहां पर two-step verification को on करना compulsory होता है तो सबसे पहले आपको काम करना है अपने YouTube channel की email ID का जो यहां पर है उसको two-step verification को on कर लेना है इसके बाद दूसरा जो चीज है यहां पर लिखा हुआ है use a separate email for your channel यानि friends YouTube का कहाना है यहां पर इस website की मदद से कि आप अपने YouTube channel की email ID है उसको separate रखें यानि personal रखें उसको नीजी रखें किसी के साथ उसको share ना करें जैसे कि friends बहुत सारे लोग होते है अपने email ID को कहीं भी share कर देते हैं साजा कर देते हैं तो आपको अपने email ID को कहीं भी किसी की साथ भी share नहीं करना है खास करकर वह email ID जो आपके अपने YouTube चनल के email ID है ठीक है उसको कहीं भी share नहीं करना है इसके अलाबा है यहाँ पे तीसरा चीज है create a strong password यानि तीसरा चीज यूटुब कर रहा है कि आपको अगर अपने YouTube चनल को safe and secure रखना है तो आपका अपने YouTube चनल के email ID है यानि अपने YouTube चनल का पासवर्ड है उसको और भी जादा strong करकर रखना है अलाब कि दोस्तों सभी लोग अपने YouTube चनल को strong करकर रखते हैं लेगि बहुत सारे ऐसे YouTuber हैं जो कि अपने चैनल का password को easy करके रखते हैं ताकि उनको याद रहे और अपने YouTube चैनल का password एकना easy कर देते हैं चाहे अपने mobile number से डाल देते हैं या फिर अपने date of birth से बना लेते हैं या अपने नाम से बना लेते हैं तो आपको बिलकुल ऐसा भी नहीं करना है आपको अपने YouTube channel का password को ना strong करना है, strong नहीं, very strong करके रखना है, जैसे कि जब भी आप अपने YouTube channel का password बनाएं, तो वहाँ पे आपको अपने YouTube channel का नाम यूज करें, कुछ alphabet number यूज करें, कुछ numeric number अड़ करें, जिससे कि आपका password ना very strong रहें, और इसको किसी भी तरिके से कोई भी आपके channel को hack ना कर पाएं, यहाँ पर फोर्फ चीद दोस्तों, यहाँ पर देखनों को मिला है, set up your mandatory safely and securely, you have mandatory, don't share your password, यानि YouTube का करना है कि जब भी आप अपना YouTube channel बनाते हैं, तो आप जो password बनाते हैं, इस password को भी आपको किसी के साथ share नहीं करना, साजा नहीं करना है, वर इसके अलबा लाश्ट में पांचमा चीज टिप्स यूटूब दे रहा है, be aware of phishing scam, यानि friends YouTube कर रहा कि आपको हमेशा scam चीजों से बचना है, phishing चीजों से बचना है, यानि आपको hacking से बचना, और इसके लिए क्या क्या कर सकते हैं, जैसे कि आपके YouTube के वीडियो में बहुत स scam किया जा सकता है, आपके channel को hack किया जा सकता है, मैं दोस्तों यह नहीं कर रहा हूं कि आपको अपने YouTube channel को, यहाँ पे YouTube channel सिपनी लेना चाहिए लेकिन हां, आपको अपने यूटूब चैनल के उपन सिप लेना है, तो कभी भी आपको अपने YouTube channel के e-mail-e-e-e-i-e jut उसको किसी के साथ share नहीं करना है, उसका password किसी के साथ share नहीं करना है, यानि YouTube चैनल की email ID, password को two step verification on करके भी रखना है, email ID का, email ID और password किसी के साथ share वगरा नहीं करना है, और आपको अपने चैनल को बहुत ही अच्छे से safe and secure रख सकते हैं, तो इस तरीके का update आपको इस website पर किया है, सच कहूं तो दोस्तों मुझे ये update काफी पसंद आया है, अब यूटूबर्स को ना अपने चैनल का hack होने का जो खत्रा उनके दिमाग में चल रहा था, उनके मन में चल रहा था, वो खत्रा दूर हो जाएगा, और कोई भी अपने किसी के चैनल को hack नहीं कर पाएग उमीद दोस्तों ये update आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगा, वीडियो को like करिएगा, share करिएगा, और चैनल पर पहली बारे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा